आज मैं शेयर करूँगी गंदम के आटे से बना प्लेन tea cake. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है zoya और आज मैं लेकर आई हूँ एक बार फिर से लो बजट रेसिपी और बहुत ही हेल्दी। आज हम बनाने जा रहे हैं आटे से बहुत ही सादा सा केक। तो चलें फिर रेसिपी को जल्दी से स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। सबसे पहले मैं केक का टिन रेडी कर लेती हूँ। तो उसके लिए मैंने एक कॉपी का पेपर ले लिया है। उसको कुछ इस तरह से मैंने सेट करना है ताकि अंदर फिक्स करना आसान हो जाए। इसके बाद मोल्ड को हम उल्टा कर लेंगे और कुछ इस तरह से पेपर को सेट कर लेंगे। पेपर को सेट करने के बाद अब बारी आती है इसको ग्रीस करने की। थोड़ा सा ऑयल लेना है और इसे अच्छे से हमने पेपर पर लगाना है। ब्रश है तो ठीक है, वरना ये काम आप हाथ की मदद से भी बआसानी कर सकते हैं। तो केक टिन है हमारा रेडी। चलते हैं अब नेक्स्ट स्टेप पर। यहाँ पर मैंने रूम टेम्परेचर पर दो अदद अंडे लिए हैं। मुझसे किसी ने सवाल किया था कि आपने जर्दी और सफ़ेदी को एक ही साथ बीट क्यों नहीं किया, इन दोनों को अलग-अलग बीट क्यों किया है। तो बाय चांस ही आज थोड़ी सी जर्दी सफ़ेदी में मिक्स हो गई, तो सोचा आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ कि अगर मैं सफ़ेदी और जर्दी को एक साथ मिक्स करूँगी तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो आपने सफ़ेदी को अलग से बीट करना है और जर्दी को अलग रख देना है। नीचे देखें, सफ़ेदी बहुत जल्दी बीट हो गई थी, लेकिन जो आज की रेसिपी मैंने बीट की है उसे 20 से 25 मिनट लग गए थे। चलें अब ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हम मिक्स कर लेते हैं। सबसे पहले आधा कप जाएगा गंदम का आटा, और ये वही आटा है जिससे हम रोटी बनाते हैं। अब इसमें जाएगा आधा कप पिसी हुई चीनी का। चीनी को जब मैं ग्राइंड करी थी तो मैंने इसमें चंद दाने इलायची के डाल दिए थे। इससे क्या होगा कि प्लेन tea cake में हमें किसी भी किस्म के एसेंस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब हम इसमें शामिल करेंगे कस्टर्ड पाउडर। अगर आपके पास कस्टर्ड पाउडर नहीं है तो आप कॉर्नफ्लावर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। कॉर्नफ्लावर वही जो सूप में डलता है या फिर जो चाइनीज़ फूड में हम ग्रेवीज़ बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब इन तमाम अज्जा को हमने थोड़ा सा मिक्स कर लेना है। इसके बाद आधा चम्मच मैं बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ और ये बेकिंग पाउडर बहुत ज़रूरी है बेकिंग के लिए। एक चुटकी के बराबर अब हम इसमें शामिल करेंगे मीठा सोडा और इसके बाद इन तमाम अज्जा को अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसके बाद आधा कप मैंने इसमें दूध का शामिल करना है। दूध मैं यहाँ पर मिल्क पैक इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो खुला दूध भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दो चम्मच मैंने इसमें डालने हैं कुकिंग ऑयल के। कुकिंग ऑयल की जगह आप इसमें मक्खन भी शामिल कर सकते हैं, लेकिन आपने इसमें घी शामिल नहीं करना। घी की वजह से फ्लेवर बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनता। इन तमाम अज्जा को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हमने इसमें अंडे की जर्दी शामिल कर देनी है और इसे भी अच्छे से मिक्स करना है। लेकिन अगर आपको स्मेल का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आता है तो आप अंडे की जर्दी को स्किप कर सकते हैं, रेसिपी पे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा।
तो मिक्स करने के बाद अब हमने जो सफ़ेदी को बीट करके रखा था उसको भी हम इसमें शामिल कर लेते हैं और हल्के हाथों से हमने इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर आपको लग रहा होगा कि बैटर बहुत ज़्यादा पतला हो गया है, तो समटाइम ऐसा होता है कि आटा बहुत ज़्यादा पानी नहीं लेता, तो जिसकी वजह से बैटर इस तरह से पतला हो जाता है। आटे की क्वालिटी हर जगह डिफरेंट होती है, तो आपने भी परेशान नहीं होना अगर आपका बैटर इस तरह से पतला हो जाए तो ये बहुत ही अच्छे से बेक होगा। इसके बाद हमने हल्का सा इसको टैप करना है। अब चलते हैं फ्लेम की तरफ। मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बताया था कि अगर फ्लेम आपकी हिलेगी तो केक फिर अच्छे से बेक नहीं होता। यहाँ पर मैंने अपनी विंडो एक साइड से खोल ली थी आपको दिखाने के लिए कि जैसे ही हवा चलती है तो फ्लेम आपकी डिस्टर्ब हो जाती है, जिसकी वजह से वो एक जगह नहीं टिकती। तो एक जगह टिकना बहुत ज़रूरी है और इसको पहले हाई फ्लेम पर 10 मिनट के लिए और इसके बाद इस फ्लेम पर आपने इसको 30 से 35 मिनट के लिए बेक करना है। यहाँ पर देगची अच्छे से गर्म हो चुकी है। रैक रखेंगे, इसमें केक रखेंगे और ढाँप देंगे इसको। इसकी एयर को लॉक करने के लिए कुछ इस तरह से हमने पेपर सेट कर दिया है और अब इसे हमने 30 मिनट से पहले तो बिल्कुल भी चेक नहीं करना। इसके बाद तकरीबन 40 मिनट में ये केक बहुत ही अच्छा बेक होकर रेडी हो गया था। चलें अब इसको चेक कर लेते हैं कि कहीं अंदर से कच्चा तो नहीं रह गया। तो ये देखें, स्टिक बिल्कुल क्लियर है। इसका मतलब है कि केक अंदर से भी अच्छे से कुक हो चुका है। अब इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देना है। गरम-गरम आपने इसको नहीं पलटाना। जैसे ही ठंडा हो जाएगा तो हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। इसके बाद इसका पेपर रिमूव कर देना है आपने। केक का कलर दोनों तरफ से ही बहुत ही खूबसूरत आया है। तो चलें अब चेक कर लेते हैं। ये देखें, केक बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बना है और ये उसी बैटर से बना है जो आपको स्टार्ट में लग रहा होगा कि ये बहुत पतला है। चलें अब इसको कट कर लेते हैं। ये थी आज की रेसिपी। उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। अगर ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। आज की वीडियो में मैं इजाज़त लेने से पहले आपको अपने ब्रांड के बारे में बताना चाहती हूँ। कुकिंग के अलावा मेरा अपना एक शू ब्रांड है रॉयलिश के नेम से। अगर आपको गिफ्ट करने हो शूज़ अपने फादर को या फिर भाई को या फिर कज़न को या फिर अपने हस्बैंड को या फिर समवन स्पेशल को, तो मेरी वेबसाइट पे आप जा सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया होगा और यहाँ पर मैं कुछ आर्टिकल्स आपको शो करवा रही हूँ। मज़ीद आर्टिकल्स हर महीने आते रहते हैं। पाकिस्तान में आप किसी भी शहर से क्यों ना ताल्लुक़ रखते हों, आप इसे ऑर्डर कर सकते हैं। इसकी ब्रांच इस वक्त लाहौर में है। अगर आप लाहौर से ताल्लुक़ रखते हैं तो मेरी टिकटॉक आईडी से आप एड्रेस ले सकते हैं और इस फ्रेंचाइज़ को विज़िट कर सकते हैं।
आज के लिए इतना ही था, दीजिए मुझे इजाज़त, फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।